आज हम सुनेंगे अंधे और राजा की कहानी। एक राजा था। एक दिन वह वन विहार के लिए निकला। रास्ते में जाते जाते उन्हें प्यास लग गई। उन्होंने अपने चारों ओर नज़र दौड़ाई तो उन्हें एक अंधे की झोपड़ी दिखाई दी। उसमें जल से भरा हुआ घड़ा दूर से दिख रहा था। राजा ने सिपाही को भेजा और एक लोटा जल मांग लाने के लिए कहा। सिपाही वहाँ पहुँचा और बोला, अंधे, एक लोटा पानी दे दो। अंधा अकड़ गया। उसने तुरंत कहा, चल चल, तेरे जैसे सिपाहियों से मैं नहीं डरता। पानी मैं तुझे नहीं दूँगा। सिपाही निराश होकर लौट आया। इसके बाद सेनापति को पानी लाने के लिए भेजा। सेनापति ने समीप जाकर कहा, ए अंधे, पैसा मिलेगा, पानी दे दे। अंधे ने कहा, तू पहले वाले का सरदार मालूम पड़ता है। तू मुझसे चिकनी चुपड़ी बातें करके मुझ पर दबाव डालने आया है। जा जा, यहाँ पानी नहीं मिलेगा। सेनापति को खाली हाथ लौटा देखकर राजा स्वयं चल पड़े। समीप पहुंचकर वृद्ध जन को सर्वप्रथम नमस्कार किया और कहा, प्यास से गला सूख रहा है, एक लोटा जल दे देंगे तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। अंधे ने खुशी के भाव से भरकर भावपूर्वक उन्हें पास बैठाया और कहा, आप जैसे श्रेष्ठ जनों का राजा जैसा आदर है। जल तो क्या, मेरा शरीर भी स्वागत के लिए हाजिर है। कोई और भी सेवा हो तो अवश्य बताइए। राजा ने शीतल जल से अपनी प्यास बुझाई और फिर बोले, आपको तो दिखाई नहीं पड़ रहा, फिर जल मांगने वाले को सिपाही, सरदार और राजा के रूप में आप कैसे पहचान गए? अंधे ने कहा, वाणी के व्यवहार से हर व्यक्ति के वास्तविक स्वर का पता चल जाता है। दोस्तों, हमेशा वाणी से मधुर और मीठा होना चाहिए। धन्यवाद। Thank you for watching.